नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK education and nature में। इस वीडियो में 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे जो सभी परीक्षा के लिए उपयोगी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। लार ग्रंथि कौन सा एंजाइम स्रावित करता है? इसके लिए आपको तीन सेकंड मिलेंगे। तो इसका सही answer होगा एमाइलेज। लार ग्रंथि एमाइलेज एंजाइम स्रावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी माराडोना किस देश से संबंधित है? तो इसका सही answer होगा प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी माराडोना अर्जेंटीना से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेग और समय का गुणनफल क्या होता है? तो इसका सही answer होगा विस्थापन। वेग और समय का गुणनफल विस्थापन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी तरंग की आवृत्ति दोगुनी हो जाती है तो उसका तरंगदैर्ध्य होगा। तो इसका सही answer होगा मूल का आधा। यदि किसी तरंग की आवृत्ति दोगुनी हो जाती है तो उसका तरंगदैर्घ्य मूल का आधा होगा। Next question, Kanchenjunga biosphere reserve कहाँ स्थित है? तो इसका सही answer होगा सिक्किम। कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला रक्षा इंक्यूबेटर किस शहर में स्थापित होगा? तो इसका सही answer होगा हैदराबाद। भारत का पहला रक्षा इंक्यूबेटर हैदराबाद शहर में स्थापित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसका उपयोग घ्राण संकेतक के रूप में होता है? तो इसका सही answer होगा वनीला। वनीला का उपयोग घ्राण संकेतक के रूप में होता है। घ्राण मीन्स होता है अम्ल की जांच करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वेद जादुई अनुष्ठानों और आकर्षण के बारे में बताता है? तो इसका सही answer होगा अथर्ववेद। अथर्ववेद जादुई अनुष्ठानों और आकर्षण के बारे में बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अर्थव्यवस्था में कौन परिवहन का प्रमुख साधन है? तो इसका सही answer होगा ralway. भारतीय अर्थव्यवस्था में ralway परिवहन का प्रमुख साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृतबीजी के प्रजनन अंग किसमें स्थित होते हैं? तो इसका सही answer होगा फूल। आवृतबीजी के प्रजनन अंग फूल में स्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बनिक पदार्थों के अपघटन द्वारा पृथ्वी के सतह के नीचे बने ईंधन को कौन सा ईंधन कहा जाता है? तो इसका सही answer होगा जीवाश्म। कार्बनिक पदार्थ के अपघटन द्वारा पृथ्वी के सतह के नीचे बने ईंधन को जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मणिपुर का एक मार्शल आर्ट रूप है। तो इसका सही answer होगा थांगता। मणिपुर का एक मार्शल आर्ट रूप थांगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार का प्रजनन अधिक विविधता ला सकता है? तो इसका सही answer होगा यौन प्रजनन। यौन प्रजनन अधिक विविधता ला सकता है, जो आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई? तो इसका सही answer होगा 1875। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी का बाष्पीकरण किस पर होता है? तो इसका सही answer होगा सभी तापमान पर। पानी का बाष्पीकरण सभी तापमान पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से कीड़े एलिफेंटियासिस का कारण बनता है? तो इनका सही answer होगा फेलियर कीड़े। फेलियर कीड़े एलिफेंटियासिस का कारण बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य द्वारा उत्सर्जित हानिकारक विकिरण है। तो इसका सही answer होगा पराबैंगनी विकिरण। सूर्य द्वारा उत्सर्जित हानिकारक विकिरण पराबैंगनी विकिरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारे का एक अयस्क है। तो इसका सही answer होगा सिनेबार पारे का एक प्रमुख अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु संख्या छप्पन वाले तत्व किस समूह से संबंधित है? तो इसका सही answer होगा समूह एस से संबंधित है। परमाणु संख्या छप्पन वाले तत्व समूह एस से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा तत्व समूह सत्रह सत्रह होगा यहाँ पर, सत्रह से संबंधित नहीं है। कौन सा तत्व समूह सत्रह से संबंधित नहीं है? तो answer में होगा आर्गन। आर्गन समूह सत्रह से संबंधित नहीं है। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।